नीला आसमान, रुई जैसे बादल, कितना अच्छा लग रहा है ऐसा वातावरण, ऐसा मौसम आपको देख के अच्छा लग रहा होगा। Hello friends, welcome to my new blog. आज मेरा स्वास्थ्य थोड़ा ठीक रहा तो मैं अपने छत पे आया था धूप देखने के लिए, तो मैं सोचा यहाँ पर ही कुछ अपना ब्लॉग बना दिया जाए, क्योंकि मैं काफ़ी दिनों से ब्लॉग नहीं बना रहा था, बना पा रहा था मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं होने के कारण। तो मैंने काफ़ी दो चार दिन पहले एक वीडियो बनाया था और उसको अपलोड किया था। आ, कल कल मैंने अपलोड कर दिया था सुबह टाइम में। तो मैंने उसमें बड़े बड़े जो हमारे youtubers हैं उनसे एक apil किया था। बड़े बड़े जो नामी youtubers हैं जो जिनको मैं फॉलो करता हूँ, यानी मेरे लिए गुरु हैं, मैं उनको गुरु मानता हूँ, मैं उनके वीडियो से सीखता हूँ, काफ़ी हद तक मैं उनको मानता भी हूँ और फॉलो करता हूँ। मैंने उनका वीडियो देखा था, तो एक वीडियो में मैंने मैंने एक apil किया था उसी वीडियो के लिए कि उस वीडियो में जो एक्सपेरिमेंट किया गया था, जिस cracker, जो दिवाली क्रैकर्स होते हैं, उस cracker से, वो cracker होता तो छोटा cracker है, जो सांप सांप वाला जो cracker होता है, सांप जो जिसको जलाने से कार्बन के एक सांप लड़ी निकलती है, जिसको सांप लड़ी बोलते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है जब उसको जलाते हैं तो काफ़ी बच्चे लोग को अच्छा फील होता है। वो cracker एक छोटा सा रहता है, उस cracker को जलाने से इतना स्मोक निकलता है, बहुत नुकसानदायक होता है। वो स्मोक काफ़ी नुकसानदायक होता है, इसीलिए उसे खुले में जलाया जाता है, घर वर में नहीं जलाते हैं, अंदर में नहीं जलाते हैं, इसे खुले में जलाते हैं ताकि उसका जो स्मोक है जल्दी से एटमॉस्फेयर में घुल मिल जाए और किसी को नुकसान ना पहुंचाए। लेकिन भाई ने, हमारे बड़े youtuber जिसको मैं फॉलो करता हूँ, उन्होंने उस छोटे से cracker को एक काफ़ी विशाल मात्रा में उसको जलाया था। करीब करीब उन्होंने मेंशन भी किया था कि पचास हज़ार से कुछ ज़्यादा है वो, और उसको जलाया था। तो एक जलाने से कितना पॉल्यूशन होता है, कितना निकलता है स्मोक, उसी को अगर आप पचास हज़ार गुना आप ज़्यादा एक साथ जलाओगे तो वो कितनी मात्रा में वो स्मोक निकलेगा, और वो स्मोक इतना मात्रा में होता है जिसको एटमॉस्फेयर में मिलने में, सेचुरेट होने में काफ़ी टाइम भी लगेगा, क्योंकि हम हम लोग तो छोटी छोटी मात्रा में कहीं कहीं जला लेते हैं पटाखे को, यानी कि वातावरण में घुल मिल जाता है, एक साथ जलाने से नुकसान होता है। तो छोटी छोटी मात्रा में करना अच्छा रहता है। तो उस वीडियो में मैंने apil किया था हमारे bade youtubers हैं उनसे कि ऐसे vedio मत बनाएं, आप कुछ अलग vedio बनाइए। और उसी के रिस्पॉन्स में उन्होंने अच्छा और अच्छा vedio बनाया था, जिसके लिए मेरे को अच्छा लगा। उनका अगला जो नेक्स्ट vedio उन्होंने बनाया था, यानी pollution pollution free crackers Diwali का, तो वो उन्होंने experiment से एक अच्छा vedio बनाया था जिसमें पॉल्यूशन भी नहीं हुआ था और एक अच्छा vedio भी उनका बना था। एक एक बीस लीटर का जो जार होता है, प्लास्टिक का जार, उसमें उन्होंने केमिकल डाल के ब्लास्ट किया था, जिससे वो काफ़ी अच्छा यानी साउंड निकलता था बम जैसे जैसे बम फूटा हो, और वो ज़्यादा किसी भी हद तक यानी कि पॉल्यूशन नहीं था। तो वो मेरे को अच्छा लगा उनका वो प्रयास। तो उसी तरीके का मैं चाहता था कि वो भी ऐसा ही कुछ प्रयास करें। वो जो दिवाली का जो cracker जलाया था सांप लेडी वाला, वो उन्होंने रात के नाइट में किया था, जबकि हम वो सांप लेडी को जलाते ही हैं इसलिए क्योंकि उसको हम बनता देखना चाहते हैं, वो कैसे बनता है उसी को देखने में हमको मज़ा आता है। तो भैया ने वो vedio को नाइट में शूट किया था, तो नाइट में हम उसको अच्छी तरीके से देख भी नहीं पाए कि वो किस कितना बड़ा बना था। वो काफ़ी बहुत बड़ा बना था, लेकिन वो नाइट में बना था। अगर उसको दिन में बनाते ना तो वो काफ़ी हद तक अच्छा दिखता, लेकिन उसका एक नेगेटिव पॉइंट ये भी होता कि उसमें जो स्मोक निकलता वो दिन में काफ़ी मात्रा में दिखाई दे देता और vedio में वो उन उनके लिए अच्छा नहीं साबित होता। क्या पता उनको vedio में लाइक भी मिलता या फिर डिसलाइक भी मिल जाता। इन्होंने इसलिए उन्होंने उसको नाइट में शूट किया था और उनके व्यूवर्स चाहते थे कि ऐसा कुछ करें, तो उन्होंने कारणवश उसे नाइट में शूट किया था और उस experiment को किया था। एक पहलू उन्होंने दिखाया था, दूसरा पहलू वो नहीं दिखा पाते, जानते हुए भी कि इसमें काफ़ी नुकसान है, लेकिन फिर भी उन्होंने हम अपने व्यूवर्स के कारण उस experiment को किया था। तो फ्रेंड्स, मैंने उसी vedio पे उसी vedio पे कमेंट किया था कि ऐसे vedio आप मत बनाइए, आप अच्छे vedio और बनाइए, आपके पास कंटेंट की कमी नहीं है, आप काफ़ी कंटेंट के vedio बना सकते हैं। तो वही मेरा एक apil था, लेकिन मुझे उस उस vedio में काफ़ी निगेटिव कमेंट्स भी आए हैं कि आप दिवाली में दिवाली का वो कर रहे हैं, आप सिर्फ दिवाली में ही पॉल्यूशन होता है क्या, ऐसे ऐसे कमेंट आए हैं मेरे को उसमें, जबकि मैंने दिवाली के Festival के बारे में कुछ नहीं कहा था। हम फेस्टिवल में पटाखे शौक से जलाते हैं। क्यों हनी? ये हमारा बेटा है। तो हनी क्या बोल रहा है? नीचे आओ बेटा। हनी कह रहा है कि हमें पॉपअप पटाखे फोड़ने चाहिए, उसमें पॉल्यूशन भी नहीं होता है और मज़ा भी आता है। पॉपअप पटाखे जो छोटे छोटे पटाखे होते हैं, टिकली पटाखे होते हैं छोटे छोटे, वो पटाखे फोड़ने में बच्चे लोग को काफ़ी मज़ा आता है।
नहीं तो वो वाला फोड़ना चाहिए जिसमें पैर को नुकसान नहीं पहुँचे।
हाँ तो तो मेरे को उस वीडियो में फ्रेंड्स काफ़ी निगेटिव कमेंट्स मिले थे। काफ़ी लोगों ने मुझे कहा कि आप दिवाली में, दिवाली के लिए बोल रहे हैं, दिवाली में ही क्या पॉल्यूशन होता है क्या, सिर्फ दिवाली के पटाखे से ही क्या पॉल्यूशन होता है क्या, कई लोगों का कमेंट था। जबकि मेरे उस वीडियो में इस तरीके का मेरा कोई दिवाली के फेस्टिवल के लिए कुछ नहीं था। हम दिवाली में शौक से पटाखे जलाते हैं और काफ़ी सालों से बना रहे हैं। मैं भी छोटा था तो काफ़ी मैंने भी जलाए हैं दिवाली में और अभी भी जलाता हूँ। तो मैंने दिवाली के पटाखे के लिए नहीं बोला था, मैंने youtubers जो वीडियो बनाते हैं एक्सपेरिमेंट के नाम से बड़ी विशाल मात्रा में एक्सपेरिमेंट किया था उन्होंने, बड़ी विशाल मात्रा में जो एक्सपेरिमेंट किया था उस वीडियो के apil किया था कि ऐसे वीडियो आप मत बनाइए फ्रेंड्स, ऐसे वीडियो को न बनाने के लिए मना करने के लिए apil किया था सिर्फ, ना कि दिवाली को, दिवाली में पटाखे वटाखे फोड़ने के लिए मैंने कुछ नहीं कहा था। पॉल्यूशन तो डेली होता है फ्रेंड्स, हम रेगुलर हमारा जीवन में ही ऐसा है कि हम कुछ चीज़ों को छोड़ नहीं सकते हैं। हमारी गाड़ियाँ चलती हैं, हमारी बाइक चलते हैं, हमारी फैक्ट्री चल रही है, हमारा इलेक्ट्रिसिटी जिस पावर प्लांट से आता है वो लाखों टन का कोयला वही जलाता है, उस बिजली को हम लोग यूज नहीं करेंगे तो हमारा क्या होगा। तो ये, ये पॉल्यूशन हमारी ज़िंदगी का एक अंग बन चुका है। हमारा भी जिम्मेदारी बनता है कि हम अगर उस पॉल्यूशन को बढ़ाने में ज़िम्मेदार हैं तो उस पॉल्यूशन को थोड़ा बहुत कम करने की भी ज़िम्मेदारी हमारी ही बनती है। तो कुछ नया करने के लिए मैंने उस वीडियो में apil किया था यह क्योंकि मैं एक नया youtubers हूँ, मेरे लिए बहुत बड़ा मायने रखता है। अगर मैं अपने वीडियो में, मैं अपने ब्लॉग में अपने लिए कुछ निगेटिव, निगेटिव क्रिएट करता हूँ तो ये मेरे लिए काफ़ी नुकसानदायक है, मेरे चैनल के लिए काफ़ी नुकसानदायक है। तो मेरा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था फ्रेंड्स कि मैं ऐसा गलत प्रचार करके अपने फेस्टिवल के लिए कुछ गलत राय देके ऐसा कुछ नहीं चाहता था। तो फ्रेंड्स मैं आपसे बस यही कहना चाह रहा था, क्योंकि आज मेरा तबीयत थोड़ा ठीक था इसलिए मैंने सोचा कि एक छोटा सा ब्लॉग बना के आप लोग को इन्फॉर्म कर दूं कि मेरा वो ब्लॉग कोई दिवाली के पॉल्यूशन के लिए नहीं था। मेरा सिर्फ वो ब्लॉग एक बड़े youtuber को दिया था जिन-, जिन्होंने एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट किया था।
आज के लिए बस इतना ही इतना ही बात मैं आपके पास रखना चाहता था। प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट कीजिए।
और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए यदि मेरी बातें आपको अच्छी लगी हो तो, और नहीं अच्छी लगी हो तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ फ्रेंड्स। और इतना कह के मैं अपना ब्लॉग को एंड करता हूँ और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आप सभी को एडवांस हैप्पी दिवाली। ये बादल सफ़ेद हैं, अगर ये लाल हो जाए या फिर काले हो जाए प्रदूषण से भरपूर, तो इतने सुनहरे नहीं दिखाई देंगे। तो जी लो भाई, आज इसको देख लेते हैं, क्या पता आगे देख पाए कि नहीं ऐसा मौसम।